Hello and welcome to NewsClick. मैं परंजॉय गुहा ठाकुर था। आने वाले बजट शनिवार पहला फरवरी में वित्त मंत्री पेश करेंगे। आज भारतवर्ष का अर्थव्यवस्था में जिस तरह से मंदी आए हैं, बहुत लोग सोच रहे हैं कि हम आगे कैसे बढ़े, वित्तीय घाटा कैसे सरकार बढ़ाएँगे सचमुच। ग्रामीण इलाका में जैसे MNREGA है, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee programme, इसमें क्या खर्चा ज़्यादा करना चाहिए? और एक बहुत बड़ा एक सामने चुनौती है जो हमारे देश का जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है, जो निर्माण करते हैं, सड़क बनाते हैं, पुल बनाते हैं, मकान बनाते हैं, ये क्षेत्र में हम आगे कैसे बढ़ सकते हैं? क्योंकि इस क्षेत्र के साथ देश के रोजगार भी जुड़ा हुआ है। तो इस विषय में बात करने के लिए आज न्यूज़ क्लिक के स्टूडियो में डॉक्टर प्रियरंजन स्वरूप हमारे साथ हैं। Doctor Swarup, director general construction industry development council, एक ऑटोनोमस संस्था है। ये इसका स्थापन हुई थी योजना आयोग, प्लानिंग कमीशन, जिसका नाम आज है नीति आयोग। डॉक्टर स्वरूप, आज सिर्फ भारतवर्ष के 30 बड़े-बड़े शहर में 12 लाख से ज़्यादा मकान, फ्लैट तैयार हुआ है, खरीदने वाले कोई नहीं है, खाली पड़े हैं। सिर्फ ये समस्या नहीं है, इससे बड़ा जो समस्या है ये 360 से ऊपर बड़े-बड़े जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट हम कहिए, बुनियादी ढांचा का प्रोजेक्ट, आप दिख रहा है इसका जो ऊपर जो खर्चा है ये तीन लाख सतहत्तर हजार करोड़ बढ़ गया। और ये आंकड़ा भारत सरकार दे रहे, आप नहीं, मैं नहीं, ministry of statistics and programme implementation. और आप जानते हैं, मैं जानता हूं, आज जिस क्षेत्र के साथ आप हमारे दर्शकों से बात करेंगे बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि कंस्ट्रक्शन के साथ इस्पात का मांग, सीमेंट का मांग, रंग, अलग-अलग बहुत सारे इंडस्ट्री से क्षेत्र है, इसके साथ एक घनिष्ठ संपर्क है। तो पहले आप बताइए, आज ये समस्या में हम लोग क्यों आए हैं, कैसे आए हैं, और फिर उसके बाद बताइए आगे कैसे हम जाएंगे।
देखिए, इसमें दो बातें हैं। पहली चीज़ तो ये कि आज जो समस्या हम लोगों के सामने खड़ी है उसके पीछे एक वजह ये रही कि जो हमारी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है, इसके अंदर जिसे हम फिज़िकल इंफ्रास्ट्रक्चर बोलते हैं उसका बहुत बड़ा हिस्सा है, और रियल एस्टेट में जो कंस्ट्रक्शन होता है उसका छोटा हिस्सा है, लेकिन वो सबसे ज़्यादा विजिबल है, उसको दिखाई देता है, इसलिए लोग इस चीज़ को महसूस करते हैं। तो इसमें दो तीन चीज़ें हुई। कुछ तो ऐसा हुआ कि जो इसमें काम करने वाले लोग हैं, जिनको कि हम कंस्ट्रक्शन कंपनीज़ कह सकते हैं या डेवलपमेंट कंपनी कह सकते हैं, इन लोगों के साथ एक समस्या ये रही कि जो कुछ काम इन्होंने किए, इनके काफ़ी जो जायज़ पेमेंट थे, बिल्स थे, वो पे नहीं हुए और उसके साथ में जो रेगुलेटरी सिस्टम्स थे उनको ठीक ढंग से चेंज किया जाना था, जिनकी कि हम सलाह बराबर देते रहे, उनको चेंज किया भी गया तो भी उसके ऊपर में अलग-अलग राज्य सरकारों में या अलग-अलग स्थानों पर बहुत अच्छे ढंग से उस पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुआ। दो चार समस्याएँ और रहीं, वो ये रहीं कि जो हमारे प्रोजेक्ट डिले होते हैं, रुक जाते हैं, जैसे आपने अभी कहा कि प्रोग्राम इम्प्लीमेंटेशन की मिनिस्ट्री ने बताया कि करीब 370 371 प्रोजेक्ट डिले में आ गए। इसके ऊपर में उनके कारण ढूंढ करके उनका निराकरण नहीं किया गया। हमें एक बात समझनी है कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री जो है ये सबसे ज़्यादा और सबसे इंस्टेंट एम्प्लॉयमेंट देने वाली इंडस्ट्री है,
तो इसके मतलब कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का ये बुरा हालत के साथ हमारे देश का जो बेरोजगारी है ये एकदम जुड़ा हुआ है एक साथ।
वो भी जुड़ा हुआ है, बिल्कुल जुड़ा हुआ है। और आप अगर देखेंगे इतिहास को पढ़ें आप, तो जब जब भी कभी इस तरीके का आर्थिक विषम परिस्थितियाँ देश में, दुनिया में आई हैं, अब जैसे हम कहें कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जब जर्मनी और सारा यूरोप जो था, सेंट्रल यूरोप, बल्कि इंग्लैंड यूरोप ही कह लीजिए, जबकि वो बिल्कुल टूटा फूटा पड़ा हुआ था, या जापान जबकि टोटली ख़त्म हो चुका था, बर्बाद हो चुका था, इनको उबारने में निर्माण उद्योग ही मार्शल प्लान जो था उसी ने बचाया।
रूजवेल्ट का रूजवेल्ट का मार्शल प्लान आपने बताया।
हम चले जाएं
आज भी आप देखिए ना चीन में, चीन का जो अर्थव्यवस्था आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि उनका सरकार अलग अलग बुनियादी ढांचा, सड़कें, पुलें, रेलवे लाइंस ये सारे बना रहे हैं।
कंस्ट्रक्ट और एक चीज़ और है, इस चीज़ में हम थोड़ा सा सरकार को ये कहेंगे कि उनको भी जानकारी इस बात की है। जैसे प्रधानमंत्री जी ने कहा कि भाई पाँच ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी लाने के लिए बिल्कुल ठीक गणित है कि उसके लिए हमें 105 लाख करोड़ रुपए का निवेश करना ज़रूरी है कंस्ट्रक्शन में। लेकिन उसमें दो तीन चीज़ें हैं जो हमें समझनी पड़ेंगी कि आज हमारी जो स्थिति है उसमें बहुत मुश्किल से हम दो या ढाई लाख करोड़ रुपए तक का ही काम कर सकते हैं।
मैं एक बार रोक रहा हूँ आपको, ये जो पैसा की बात आप कर रहे हैं ये पैसा कहाँ से आएगा? आ, क्योंकि आप जैसे आप देखिए जो बड़े बड़े सरकारी संस्था है, ओएनजीसी कहिए, एनटीपीसी कहिए, National Highways Authority of India कहिए, एक एक जो बड़े बड़े सरकारी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग हैं उनके अगर आप कंटिंजेंट लायबिलिटीज देखेंगे। आप देखेंगे सब मिलके आपका सबसे ऊपर जो ऐसे 19 संस्थाएँ हैं, इनका कंटिंजेंट लायबिलिटीज एक साथ कीजिए आप पाँच लाख करोड़ से भी ज़्यादा आ रहे हैं। तो मेरा सवाल तो बहुत आसान है, आप जो कह रहे हैं बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मगर ये पैसा कहाँ से आएगा? सरकार का रास्ता क्या है? क्या क्या घाटा बढ़ जाएगा?
आपके पास कोई रास्ता नहीं है सिवाय इसके कि आप घाटे को बढ़ाएँ और आपको इंटरनेशनल मार्केट में जा कर के, चाहे डोमेस्टिक मार्केट में जा कर के आपको उस पैसे को वसूलना होगा ताकि जिससे कि आप यहाँ पर कुछ काम को आगे बढ़ा सकें। और एक चीज़ आपको और भी समझनी है और हमें भी समझनी है कि करीब करीब चौथाई या पांचवा हिस्सा जो जनसंख्या है पूरे विश्व की, वो इसी देश में है और ये बहुत बड़ा मार्केट है, बहुत बड़ा मार्केट है। अभी हाल में भी कुछ ऑब्जर्व, चलिए अट्ठारह मान लीजिए, पांचवा हिस्सा मैंने कहा आपसे कि इतना हिस्सा है,
सत्रह अठारह फीसदी है। तो आपने ठीक है ठीक है मान लिया आपने, बिल्कुल ठीक। नहीं नहीं, आने वाले कुछ सालों में चीन से भी ज़्यादा लोग हमारे लोक संख्या।
हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। तो अब हमें एक चीज़ ये भी समझनी है कि अगर वैश्विक स्तर के ऊपर हम देखें तो अगर इस देश के अंदर हमारी इकॉनमी ठीक नहीं होगी तो आप ये समझ लें बिल्कुल निश्चित रूप से कि वैश्विक इकॉनमी में भी बुरा असर पड़ेगा। तो यदि हम इतनी हिम्मत करें आज कि हम अपने वित्तीय घाटे को बढ़ा करके और अगर अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में जाकर के वो पैसा लाएं, लेकिन शर्त है इसके साथ कि वो पैसा आने के बाद वैसे इस्तेमाल हो जिससे कि उसका हम सदुपयोग कर सकें, जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा, तो वो रास्ता है।
आप आप हाँ अभी आप अभी बताइए, क्योंकि ये जो आप जो आप जो सलाह दे रहे हैं सरकार को कि आप घाटा बढ़ा दीजिए और ये जो पैसा आप समझ लीजिए सरकार आपका बात मान लेते हैं, क्या है कि आपका कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के हम नौ लाख करोड़ आप दे देते हैं, ऐसे एक हाइपोथेटिकली आप कह रहे हैं, इसमें क्या बैंक का जो एनपीएस का समस्या मिट जाएगा? जो जो कर्ज लेके आज बैंकों ने डूबे हुए कर्जों में पैसा देने के लिए तैयार नहीं है, सरकार कह रहे हमारे पास पैसा नहीं है, हम हमारे संपत्ति बेच रहे हैं एयर इंडिया से शुरू करके, तो पूरा एक रिसोर्सेस क्रंच है। तो इसका ये जो बहुत बड़ा एक समस्या है, इसका समाधान कैसा होगा?
देखिए, इस विशेष सर्कल को हमको तोड़ना पड़ेगा और वो तोड़ने के लिए आपने जैसे कहा कि 9 लाख 10 लाख करोड़ रुपए का अगर निवेश हो इसमें, तो सबसे पहला जो मेरा सुझाव होगा सरकार को वो ये होगा कि जो जितनी भी कंस्ट्रक्शन कंपनीज हैं जिन्होंने काम किए हुए हैं, जिनके बिल जो हैं बकाया पड़े हैं, और आप ये मान के चलें कि इस देश में 90% आधारभूत संरचना जो है, जिसे हम इंफ्रास्ट्रक्चर बोलते हैं, फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, उसके लिए अलग-अलग सरकारी मंत्रालय, अलग-अलग जो डिपार्टमेंट हैं, ये लोग काम कराते हैं।
इनके पास जो पैसे ड्यू पड़े हैं, ये पैसे अगर दे दिए जाएँ और ये उन बैंकर्स को दिए जाएँ जिन्होंने कि कंस्ट्रक्शन कंपनीज को लेंड किया हुआ है, तो सबसे पहला काम तो ये होगा कि जो डेट को सर्विस करने का बर्डन हमारी कंपनियों पर पड़ रहा है, एक तो वो ख़त्म होगा और कम होगा, दूस कम हो जाएगा।
खत्म या कम हो जाए,
दूसरी चीज़ ये है कि आपका जो एनपीए का स्तर है वो गिरेगा नीचे काफ़ी आकर के। तीसरी चीज़ ये होगी कि जो रुके हुए काम हैं वो चल निकलेंगे, चल पड़ेंगे। अब इसके अंदर तीन हिस्सों में मैं इस तरीके के पैसों को बांटता हूँ। सबसे पहला हिस्सा वो है जहाँ पर कि किसी कंस्ट्रक्शन कंपनी ने काम किया हुआ है और उसका जो जायज़ पेमेंट है बिलों के अनुसार वो पेमेंट नहीं हो रहा है, पहला। इसको देने में कहीं कोई तकलीफ नहीं है। दूसरा, ऐसे बिल जिनमें कि कहीं कुछ एक्सप्लेनेशन की या डिस्कशन की ज़रूरत है या विवाद नहीं मैं कहूँगा इसको, विवाद वाला चीज़ तीसरे स्तर पे आता है।
या विवाद है,
यहाँ पर यह होता है कि जैसे कि कंट्रैक्ट की जो कंडीशंस होती हैं उसके अनुसार कई दफ़े जो रेट्स होते हैं उनमें कई दफ़े डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो जाता है। ये पैसे भी फ़ौरन समय सीमा के अंतर्गत सुलझा करके इमीडिएटली दिए जा सकते हैं। अब आया तीसरा हिस्सा जो आपने कहा, जिसमें कि कोई विवाद है, डिस्प्यूटेड है, जिनमें कि आपको आर्बिट्रेशन या कंसिलिएशन की ज़रूरत है, तो आप उसमें भी एक टाइम बाउंड आर्बिट्रेशन या कंसिलिएशन का प्रयोग करें और ये पैसे उन्हें दें।
डिस्प्यूटेड है।
जी।
डॉक्टर स्वरूप, मैं दो और सवाल पूछना चाहता हूँ और वक्त कम है तो आप जरा संक्षिप्त में बताइए। आज हम अखबार में खबर आ रहे कि जो ग्रामीण इलाका में जो बेरोजगारी का संस्था है, जो आर्थिक जो अर्थव्यवस्था में जो जो समस्या है, जो संकट है, इसका एक कारण है कि भारत सरकार के पास पैसा नहीं है MNREGA जैसे स्कीम के ऊपर और खर्च करें, क्योंकि ये रोजगार में। तो ये MNREGA स्कीम तो भी ग्रामीण इलाका में भी सड़क बनाते हैं, वहाँ पे भी कंस्ट्रक्शन हो रहे हैं। आप जैसे प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का बात कीजिए, ये सारे कार्यक्रम में सरकार क्यों नहीं खर्च कर रहे हैं और ज़्यादा?
देखिए, क्यों नहीं खर्च कर रही है इसका उत्तर तो सरकार ही दे पाएँगे, लेकिन एक जो मोटी सी चीज़ दिखाई देती है वो ये है कि अर्थ का अभाव है इसलिए खर्च नहीं हो रहा है। तो इसमें भी जो मैं आपको रास्ता बताया मैंने कि अगर सरकार इतने पैसे को लगा करके शुरुआत करे इन चीज़ों की, और न सिर्फ ग्रामीण सड़कें बनाना या MNREGA के अंतर्गत तालाब बनाना या मिट्टी के बंद बनाने का काम करें, बल्कि इसके एक कदम आगे बढ़ करके वेयर हाउस बनाना शुरू करें, कोल्ड चेन बनाना शुरू करें, तो इससे दो तीन चीज़ें शुरू होंगी। पहली बात तो ये आप समझ लें कि जो मल्टीप्लायर इफेक्ट होता है कंस्ट्रक्शन का, वो कम से कम पाँच टाइम्स का होता है। इसका मतलब हम बताते हैं, देखिए ऐसे होता है, इसका उदाहरण मैं ये दूं कि फ़र्ज़ कर लीजिए कि मेरे पास सौ रुपये आए कमाई करने के बाद और मैंने जाकर के हलवाई से सौ रुपये की मिठाई खरीदी।
ये जरा सरल भाषा में समझा दीजिए।
तो हलवाई का सौ रुपये का बिजनेस हुआ। हलवाई ने वो सौ रुपये बजाज वाले को दिए जिसने कि उसने कपड़े खरीदे, उसका सौ रुपये का बिजनेस हुआ। तो अगर ये पूरा सर्कल घूम गया तो आपका बिजनेस चार गुना, पाँच गुना, सात गुना बढ़ गया।
इसका मतलब वो जो विशेष साइकिल में हम लोग फंसे हुआ है वहाँ से हम एक वर्चुअस साइकिल
वर्चुअस साइकिल में आपको आना पड़ेगा। तो ग्रामीण अंचल में भी हमको सिर्फ सड़कें ही नहीं, सड़कों के अलावा और भी बहुत सी चीज़ें निर्माण करना आवश्यक है।
देखिए अच्छा आखिरी जो सवाल है आपके पास, ये जो शहर में ये 12 लाख 13 लाख का फ्लैट पड़े हुए है, कोई खरीदने वाले नहीं है, एक एक कंपनी डूब गया। सुप्रीम कोर्ट ने एनबीसीसी नेशनल जो सरकारी संस्था है, national buildings corporation, construction corporation, बोला ये जेपी ग्रीन्स तुम ले लो। अमरापली डूब गया, आप यूनिटेक का वही हालत हो गया। तो एक के बाद एक आप देखिए जो नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी जैसे I L N F S, infrastructure leasing and financial services, D H F L, Dewan housing fund, एक एक कंपनी कर्ज में डूबे हुए, कोई एक घोटाला हो रहा है, कोर्ट में है, ये है वो है। तो ये रियल एस्टेट सेक्टर का जो आपने कहा कंस्ट्रक्शन सेक्टर का एक छोटा सा हिस्सा है, मगर इनका लोगों को नौकरी देता है, ग्रामीण इलाका से लोग आके काम करते हैं, लोगों को पैसा मिलता है। तो इसको, ये सेक्टर को, कंस्ट्रक्शन सेक्टर और रियल एस्टेट सेक्टर को आ, सुधार लाना, आगे बढ़ा बढ़ाने के लिए और क्या-क्या रास्ता है और बजट में क्या चाह रहे हैं आप, क्या करें, सरकार क्या कर सकते हैं, वित्त मंत्री क्या कर सकते
देखिए, बजट में सबसे सब सबसे पहले तो हम चाहे वो निर्माण का जो कंपोनेंट रियल एस्टेट का है उसको हम देखें, और चाहे हम आधारभूत संरचना के कंस्ट्रक्शन को देखें, ये दोनों जुड़े हुए हैं और एक से ही हैं और ये एक ही काम है। और इसमें जो रोज़गार लोगों को मिलता है वो दोनों में ही मिलता है और सबसे जल्दी मिलता है और सबसे ज़्यादा मिलता है, ये भी हम एक बात समझ लें। तो अब हमको ये देखना है कि हम जो आकलन मैंने अपने संस्था में कराया, अपनी इंडस्ट्री के साथ मिल करके बातचीत की, जो हमारे इंडस्ट्री कैप्टन्स हैं उनके अनुसार एक बहुत ही सरल नुस्खा मैं देता हूँ आज, बहुत ही सरल नुस्खा, ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं है। 9 से 10 लाख करोड़ रुपए का इंडक्शन इस इंडस्ट्री में इमीडिएटली होना चाहिए, नंबर एक।
हैं? और आप कह रहे हैं ये सरकार ये कर्ज लेके, बॉन्ड लेके,
ये पैसे एनीवे एनीवे और इसमें मैं दो चार आपको और रास्ते भी बता दूँ कि बहुत सा ऐसा पैसा है जो कि हम लोगों ने अभी तक खर्च नहीं किया है।
एनी which way you,
आप बजट का ही प्रोविज़न देखें पिछले साल का, तो मैं अभी आज ही जानकारी मुझे हुई कि करीब तैंतीस चौंतीस हज़ार करोड़ रुपया अनस्पेंड पड़ा हुआ है। तो ऐसा जहाँ जब हमारे घर में कोई विपत्ति आती है, और ये घर की विपत्ति है, तो हमको ये देखना है कि जहाँ कहीं भी बक्से में, पिटारी में, अटारी में, कहीं भी जहाँ पैसा पड़ा है उसे समेट करके हम जोड़ें। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये दस लाख करोड़ रुपए का पूरा उधार लें, लेकिन ये देखें कि ये दस लाख करोड़ कैसे इंडक्ट किया जाए।
इसमें से साढ़े सात से आठ लाख करोड़ रुपया आधारभूत संरचना के जो कंस्ट्रक्शन कंपनीज हैं उनको जाना है। और एक मज़े की बात आपको और बता देता हूँ कि बहुत से हमारे जो कंस्ट्रक्शन कंपनीज हैं वो साथ साथ रियल एस्टेट का भी काम करती हैं, तो इवन उनका भी बचाव इस ज़रिए से होगा। और एक डेढ़ लाख करोड़ रुपया डेफिनेटली रियल एस्टेट में जाना जरूरी है।
समय बताएंगे कि आप जो सलाह दे रहे हैं, हमारा भारत सरकार, हमारा माननीय वित्त मंत्री जी सुन रहे कि नहीं और क्या करेंगे, तो इसके लिए हम शनिवार पहला फरवरी तक इंतज़ार करना पड़ेगा।
मैं भी इंतजार
मगर हमारा यहाँ पे जो विशेषज्ञ है, इनका बात बहुत साफ है, बहुत सरल है कि सरकार के सामने आज कुछ रास्ता नहीं है। आप घाटा के बाद भूल जाइए, आप कंस्ट्रक्शन के ऊपर खर्चा बढ़ाइए, क्योंकि यही एक रास्ता है बेरोज़गारी का जो बहुत बड़ा जो समस्या हमारे सामने, जो युवाओं का जो सबसे बड़ा समस्या है, इसका थोड़ा बहुत समाधान होने का संभावना है। Thank you for being with us. Keep watching NewsClick.